आज हम लोग क्लास नाइन्थ मैथ की शुरुआत करेंगे और आज हम लोग पढ़ेंगे अध्याय तीन, जिसका नाम है निर्देशांक ज्यामिति कोऑर्डिनेट जियोमेट्री। मैं सुनील सर आपका स्वागत करता हूँ। तो कुछ पहले बातें आपको बता दें, महत्वपूर्ण सूत्र और परिभाषाएँ, जिसमें आपको पहला जो बात दिखा रहा है कि एक तल में एक वस्तु या एक बिंदु का स्थान निर्धारण करने के लिए दो लांबिक रेखाओं की आवश्यकता होती है, जिनमें एक क्षैतिज होती है और दूसरा ऊर्ध्वाधर होती है। यानी ये तो बात क्लियर हुई कि हमें किसी भी बिंदु को किसी भी तल में प्रदर्शित करने के लिए दो लांबिक रेखाओं की आवश्यकता होती है, एक ऊर्ध्वाधर होता है और एक क्षैतिज होता है। आप देख रहे हैं, एक ऊर्ध्वाधर और एक क्षैतिज, ये चीज आप बता सकते हैं। देखिए दूसरा, तल को कार्तीय या निर्देशांक तल कहा जाता है। जिस तल में आप इसको दिखाते हैं, देखिए यही क्षैतिज है और ये ऊर्ध्वाधर है। तो दूसरा में ये कह रहा है कि तल को कार्तीय या निर्देशांक तल कहा जाता है और रेखाओं को निर्देशांक अक्ष कहा जाता है। जो रेखा देख रहे हैं, एक ऊर्ध्वाधर रेखा है, एक क्षैतिज रेखा है, उसको निर्देशांक अक्ष कहा जाता है। अच्छा, आप मुझे बताइए, तीन नंबर में कह सकते हैं जो क्षैतिज रेखा को एक्स अक्ष और ऊर्ध्वाधर रेखा को वाई अक्ष कहा जाता है। देखिए ये जो क्षैतिज आप रेखा देख रहे हैं, इसको एक्स अक्ष और जो ऊर्ध्वाधर रेखा उसको वाई अक्ष कहता है। अब देखिए निर्देशांक अक्ष चार नंबर है, निर्देशांक अक्ष तल को चार भागों में बांट देती है, जिन्हें चतुर्थांश कहा जाता है। देखिए रेखा खींचा गया ना, एक यहाँ पर है, ये, ये प्रथम चतुर्थांश, ये द्वितीय, ये तृतीय, ये चतुर्थी। तो जो रेखाएँ होती है उसको चार भागों में वह बांट देती है। और उसके बाद से पाँच नंबर है, अक्षों के प्रतिच्छेद बिंदु को मूल, मूल बिंदु कहा जाता है, इसका निर्देशांक जीरो जीरो होता है। देखिए जहाँ पर दोनों रेखाएँ काट रही है, क्षैतिज रेखा है, ये ऊर्ध्वाधर रेखा है, जहाँ पर दोनों रेखाएँ काटती है उसको मूल बिंदु कहा जाता है और इसका जो निर्देशांक होता है वह जीरो जीरो होता है। और छह नंबर में आप कह सकते हैं कि वाई अक्ष से किसी बिंदु की दूरी को उसका एक्स निर्देशांक या भुज कहा जाता है। साथ ही एक्स अक्ष से बिंदु की दूरी को वाई निर्देशांक या कोटि कहा जाता है। तो वाई अक्ष के जो मान होगा कोटि, एक्स अक्ष का मान होगा उसको भुज कहा जाता है। अच्छा, सात नंबर है, यदि एक बिंदु का भुज एक्स हो और कोटि वाई हो तो एक्स वाई को बिंदु का निर्देशांक कहा जाता है। जैसे अगर एक्स जो भी होगा वह नीचे जो क्षैतिज रेखा है उसका मान होगा, वाई जो भी है जो ऊर्ध्वाधर रेखा उसका मान होगा। तो वही कह रहा है कि यदि एक बिंदु का भुज एक्स हो और कोटि वाई हो तो एक्स वाई बिंदु का निर्देशांक होगा। अर्थात एक्स वाई वह बिंदु है जिसकी वाई अक्ष तथा एक्स अक्ष से दूरी क्रमशः एक्स और वाई है। आठ नंबर कह सकते हैं एक्स अक्ष पर एक बिंदु के निर्देशांक एक्स एक्स ज़ीरो के रूप में होते हैं और वाई अक्ष पर एक बिंदु के निर्देशांक ज़ीरो वाई के रूप में होते हैं। यानी एक्स अक्ष पर एक बिंदु एक्स का मान होगा, वाई का मान ज़ीरो और वाई अक्ष पर एक बिंदु का मान ज़ीरो और वाई होता है। अब देखिए एक और बात है, एक बिंदु के निर्देशांक पहले चतुर्थांश में प्लस प्लस होते हैं और दूसरे चतुर्थांश में माइनस प्लस होते हैं और तीसरे चतुर्थांश में माइनस माइनस होते हैं और चौथे चतुर्थांश में प्लस माइनस होते हैं, जहां प्लस एक धनात्मक वास्तविक संख्या को और माइनस एक ऋणात्मक वास्तविक संख्या को प्रकट करता है। अब देखिए यह चतुर्थांश आपके हैं, यह प्रथम चतुर्थांश है जिसमें दोनों प्लस प्लस में, ये द्वितीय चतुर्थांश है जिसमें एक माइनस में एक प्लस में, तीसरा में दोनों माइनस में, चौथा में एक प्लस में और एक किसमें माइनस में होता है। यानी जो भी पहला मान होगा वह एक्स का मान होगा, जो दूसरा मान होगा वह वाई का मान होगा। देखिए अगर आप इसमें देखना चाहते हैं तो प्रश्न एक आपका कहता है कि एक अन्य व्यक्ति को आप अपने अध्ययन मेज पर रखे टेबल लैंप को किस तरह बताएंगे। माने दूसरा कोई व्यक्ति है और आपके मेज पर कोई टेबल लैंप रखा गया है, आप उस लैंप को उस व्यक्ति को किस प्रकार बताएंगे। तो आइए इसका हम लोग अब आंसर का जिक्र करते हैं कि हम इस बात को कैसे दूसरे व्यक्ति को बताएं। तो देखिए काका आप इसको बता सकते हैं, जो अपने मित्र होगा उसको बताना होगा। देखिए सबसे पहले आप उसमें कुछ बातें बताएंगे कि जो मेज होती है उस पर आप अपने बातों को कैसे अपने दोस्त से कह सकते हैं। देखिए कहिएगा कि सबसे पहले टेबल लैंप को एक बिंदु तथा मेज को एक समतल तल लीजिए। अब मेज को कोई भी दो लंब कोर लीजिए, बड़े कोर से लैंप की दूरी को माप कर अंकन कर लीजिए। माना वह दूरी 24 सेंटीमीटर है। इसी प्रक्रिया को दोहराते हुए अब छोटे कोर से लैंप की दूरी माप कर अंकन कर लीजिए। पुनः मान लेते हैं कि यह दूरी 28 सेंटीमीटर है। अब जिस क्रम में आपने लैंप रखा है उसके अनुसार उसकी स्थिति को 24 28 या 28 24 लिखा जा सकता है। देखिए यही लैंप आपकी है और यहाँ से एक बार आप 28 सेंटीमीटर लैंप है, एक बार 24 सेंटीमीटर।
आप इसको चाहें तो चौबीस अट्ठाईस या अट्ठाईस चौबीस हो सकता है। इस तरीके से किसी भी मेज पर जो आपका लैंप रखा है आप उसके स्थिति को आप बता सकते हैं। अच्छा, क्वेश्चन नंबर आइए दो है, बहुत ही जज लाजवाब क्वेश्चन है। इस दो नंबर क्वेश्चन को भी हम लोग हल करते हैं। देखिए, कहता है कि सड़क योजना, एक नगर में दो मुख्य सड़कें हैं जो नगर के केंद्र पर मिलती हैं। ये दो सड़कें उत्तर दक्षिण की दिशा और पूर्व पश्चिम की दिशा में है। नगर की अन्य सभी सड़कें इन मुख्य सड़कों के समांतर परस्पर 200 मीटर की दूरी पर है। प्रत्येक दिशा में पाँच सड़कें हैं। एक सेंटीमीटर बराबर 200 मीटर का पैमाना लेकर के अपनी नोटबुक में नगर का एक मॉडल बनाइए। सड़कों को एकल रेखाओं से निरूपित कीजिए। आपके मॉडल में एक दूसरे को काटती हुई अनेक क्रॉस स्ट्रीट चौराहे हो सकती है। एक विशेष क्रॉस स्ट्रीट दो सड़कों से बनी है, जिनमें से एक उत्तर दक्षिण दिशा में जाती है और दूसरी पूर्व पश्चिम दिशा में जाती है। प्रत्येक क्रॉस स्ट्रीट पर निर्देश निर्देशन इस प्रकार किया जाता है। यदि दूसरी सड़क उत्तर दक्षिण दिशा में जाती है और पांचवी सड़क पूर्व पश्चिम दिशा में जाती है और वह ये एक क्रॉसिंग पर मिलती है तो इसे हम क्रॉस स्ट्रीट यानी दो पाँच कहेंगे। इसी परंपरा से यह ज्ञात कीजिए कि पहला है कि कितनी क्रॉस स्ट्रीटों को चार तीन मान माना जा सकता है और कितनी क्रॉस स्ट्रीटों को तीन चार माना जा सकता है। तो देखिए, आप इसको हल करेंगे तो हल करने के लिए सड़कें हैं और इस सड़कों के हिसाब से आप बता सकते हैं। यहाँ S one, S two, S three, S four, S five, ये देखिए ईस्ट और वेस्ट है और ये नॉर्थ और साउथ है, ये सड़कें आपके हैं। और यहाँ पर कुछ अंक दिखाए गए, ये जो बिंदु है तीन चार को और ये जो बिंदु है चार तीन को दर्शाया गया है। तो जो क्वेश्चन आपका है इस क्वेश्चन का हम लोग आंसर देखते हैं। पहला कह सकते हैं कि चार तीन को एक क्रॉस मार्ग, एक क्रॉस मार्ग माना गया है, यानी जो चार तीन होगा उसका मात्र एक ही क्रॉस मार्ग होगा और तीन चार को एक क्रॉस मार्ग माना गया है और जो तीन चार होगा उसको भी एक क्रॉस मार्ग माना गया है। तो इस तरीके से बहुत ही आसान था ना, और आप इस अभ्यास को हम लोग समाप्त करते हैं और नेक्स्ट वीडियो में हम लोग 3.2 का अध्ययन करेंगे। धन्यवाद।